जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त Sanchit. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BANKNIFTY के बारे में। BANKNIFTY में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने लेवल्स को फॉलो किया है, कल कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे, स्टॉक स्पेसिफिक क्या मूवमेंट हो सकती है बैंकिंग स्टॉक्स में, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट आपसे मिस ना हो पाए। और एक आपको काम करना होगा, अभी जाके जो लाइक का बटन है ना उस पर प्रेस करना होगा, क्योंकि हमारी इस वीडियो का लाइक एम है 2000 लाइक्स। तो जब तक आप वो नहीं करोगे तब तक हमारा लाइक एम कैसे पूरा होगा। तो चलिए आप वो करिए और मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। देखिए दोस्तों, हमारा आज क्लियर कट प्लान था। देखिए मानता हूँ nifty में थोड़ी दिक्कत हो रही है ट्रेड करने में, लेवल टू लेवल आपको स्कैल्पिंग करनी पड़ रही है, बट BANKNIFTY ने आज एक अच्छा खासा ट्रेड दिया। हमने कल क्या बात करी थी, BANKNIFTY जहाँ पे क्लोज हुआ था ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन थी, 36,050, 36,025 एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन थी, क्योंकि उसके नीचे अगर BANKNIFTY जाता तो प्रेशर पड़ता, ऊपर की साइड कॉल राइटर्स भी प्रेशर डालते। आज क्या हुआ, गैप डाउन हुआ। गैप डाउन होने के बाद हमारा एक क्रिटिकल सपोर्ट था 35,950 का, उस सपोर्ट को BANKNIFTY ने पहली ही कैंडल में तोड़ दिया। तो ये वीकनेस दिखा रहा था कि फर्स्ट कैंडल भी उस चीज़ को होल्ड नहीं कर पाई। और हमारा जो टारगेट था, हालांकि यहाँ पे शुरू में बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हुआ, उसके बाद हमारा जो फर्स्ट टारगेट था 35,850 का, आप लास्ट वीडियो में जाके देख सकते हैं, 800, 850 का फर्स्ट टारगेट था। उस टारगेट तक आराम से BANKNIFTY जो है वो आया। और जब ये तोड़ा ना इसने, 850 का एक क्रिटिकल लेवल था, ये इसने जब ब्रेक किया तब आपको एक अच्छा खासा फॉल मिला 35,700 तक। फिर आप देखिए रीटेस्टिंग हुई, फिर से दोबारा नीचे आया, बट 700 ब्रेक होने के बाद ये 600 तक भी गया। आज अच्छा खासा आपको पुट में पैसा बना होगा जिन लोगों ने भी ट्रेड किया है लेवल टू लेवल, और बढ़िया जो है आज के दिन BANKNIFTY ने ट्रेड दिया है। बट दिक्कत क्या हो रही है ना, ज़्यादातर एक तो प्रीमियम्स बहुत मुश्किल से बढ़ रहे हैं अगर आप आ, सेम वीकली एक्सपायरी की कर रहे हो तो। दूसरी चीज़, आप इन कैंडल्स की विक्स देखिए, इतनी ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी थी क्योंकि ट्रेंड बिल्कुल विपरीत थे। BANKNIFTY नीचे जा रहा था सेम सेम टाइम पे, उसी टाइम पे nifty ऊपर आने की कोशिश कर रहा था और इसी वजह से ये भयानक विक्स जो है वो बन रही थी और वॉलेटिलिटी क्रिएट कर रही थी। अब कोई नया ट्रेडर होगा तो मैं समझ सकता हूँ उसे बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, या फिर जिसका माइंडसेट थोड़ा वीक होगा, मेंटली जो उतना स्ट्रांग नहीं होगा एज अ ट्रेडर, उसको इन विक्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई होगी और कई लोगों का प्रॉफिट बहुत आज़ाद छूटा होगा। तो आप इस चीज़ को लेकर थोड़ा अपने माइंडसेट पे वर्क करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट यही है। देखिए ट्रेड हमें मिला, लेवल टू लेवल काम भी हुआ, बट बीच में जो ये विक्स बनी है 5 मिनट की कैंडल्स में, रिवर्सल्स आपको लग रहा था विक्स देख देख के, हाँ भाई रिवर्सल आ रहा है, रिवर्सल आ रहा है, ऐसा लग रहा था आपके माइंड को, बट ऐसा हुआ नहीं, ना ऐसा हुआ आज के दिन BANKNifty के साथ। तो ये चीज़ आपको देखनी होगी कि मेरे को किस चीज़ पे वर्क करना है, कौन सी मेरी वीकनेस है, क्या मेरा वीकनेस सेटअप है, क्या मेरा वीकनेस जो है वो माइंडसेट है, या क्या मेरी वीकनेस साइकोलॉजी है, या फिर मेरी वीकनेस जो मैं सेटअप बनाता हूँ उसको फॉलो नहीं कर पाता हूँ। तो इन पॉइंट्स को आप अपना जो ट्रेडिंग जर्नल होता है उसमें बनाइए, आज के दिन आपके साथ क्या गलत हुआ, क्या वीकनेस है और उसको मैं किस तरीके से रेक्टिफाई कर सकता हूँ। देखिए, जब तक आप ऐसा नहीं करेंगे ना, आप लोग सेम मिस्टेक बार बार करते जाएंगे और सेम मिस्टेक अगर आप बार बार करेंगे तो वो आपकी फिर एक आदत बन जाएगी। वो बोलते हैं ना, बैक ऑफ द माइंड सिर्फ वही चीज़ आपके दिमाग में रहेगी। तो अगर वो चीज़ आपके दिमाग में रह गई और इसी तरीके की आप मिस्टेक करते रहे तो आप लोगों को आगे जाके काफ़ी दिक्कत होगी। चाहे आप एक्सपीरियंस हो जाओ, आप कह दो हाँ भाई मेरे पास शेयर मार्केट का तीन से चार महीने का, छः महीने का, दो साल का एक्सपीरियंस है, बट अगर आप सेम मिस्टेक दो साल बाद भी कर रहे हो तो आपको ज़ीरो एक्सपीरियंस है और उस एक्सपीरियंस है भी तो उस एक्सपीरियंस से आपने कुछ सीखा नहीं है, सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़। तो खैर अब ये थोड़ी ज्ञान की बातें ज़्यादा हो गई, अब मार्केट के ऊपर फोकस करते हैं। रिवर्सल आया, BANKNifty में रिवर्सल आया, nifty में रिवर्सल आया और एंड में ये आप देख रहे हैं एक ट्रायंगल पैटर्न में से BANKNifty ने ब्रेकआउट दिया था। और आप देखते हैं ब्रेकआउट्स कितने अच्छे तरीके से वर्क करते हैं अगर आप ब्रेकआउट्स को फाइंड कर पाते हैं तो। सेकेंड हाफ में बिल्कुल थ्री पी एम के बाद ब्रेकआउट आया था और यहाँ पे ब्रेकआउट आया, रिटेस्टिंग हुई अगली कैंडल पर, उसके बाद ये ऊपर की साइड आज काफ़ी अच्छी क्लोजिंग इसने एंड में दी है। ये क्लोजिंग क्यों आई? सबसे पहले हम बैंकिंग स्टॉक्स को देखें। ये क्लोजिंग दी है आईसीआईसीआई बैंक ने। अगर आप आईसीआईसीआई बैंक का चार्ट यहाँ पे लगाते हैं, सेकंड हाफ में जो टू फिफ्टी के बाद जो ब्रेकआउट आया है करेक्ट 693 के लेवल से। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, जब तक आईसीआईसीआई बैंक 693 का लेवल होल्ड कर रहा है, आईसीआईसीआई बैंक को शॉर्ट करने का या इसमें शॉर्ट स्विंग प्ले करने का आप मत सोचिए, बहुत बुरी तरीके से आपकी ट्रैपिंग हो सकती है, क्योंकि आईसीआईसीआई बैंक बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है आप कंपेरेटिवली किसी भी बैंक से अगर आप कंपेयर करते हैं तो, चाहे फंडामेंटली रिजल्ट वाइज हो या फिर टेक्निकली अगर आप चार्ट चार्ट पे देखते हैं इस चीज़ को तो वो भी आपको दिखाई देता है कि सबसे स्ट्रॉन्ग बैंक अगर पूरे बैंकिंग सेक्टर में कोई है तो वो इस वक्त आईसीआईसीआई बैंक है। तो ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दी है। अगर आप, मैं डेली फॉर्मेशन भी आपको दिखाता हूँ, देखिए 693 के नीचे बंद ही नहीं हो रहा है, इस लेवल के पास जाते ही ज़बरदस्त जो है वो बाइंग आती है। तो जब तक 693 के नीचे बंद नहीं होता है आईसीआईसीआई बैंक और 35800 के नीचे BANKNifty बंद नहीं होता है, तब तक आप स्विंग में जो स्विंग ट्रेड होता है, पोजिशनल शॉर्ट ट्रेड होता है, वो आप नहीं ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को दिक्कत होगी उस चीज़ को लेकर। ठीक है, तो ये चीज़ आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो ध्यान में रखनी है कि कौन से लेवल हमें देखने हैं और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल हमें BANKNifty में भी वॉच आउट पे रखने हैं। तो अभी अगर हम बाकी बैंकिंग स्टॉक्स की बात करें तो एचडीएफसी बैंक की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, एक डोजी काइंड ऑफ फॉर्मेशन बनाया है गैप डाउन होने के बाद, फिफ्टीन ट्वेंटी एट अभी भी ब्रेकआउट लेवल है, फिफ्टीन ट्वेंटी एट, फिफ्टीन थर्टी के ऊपर ही एक बड़ा ब्रेकआउट होगा जो इसे फिफ्टीन फोर्टी फाइव और फिफ्टीन सिक्सटी की तरफ लेके जाएगा। वीकनेस कहाँ आएगी? जब तक पंद्रह सौ पाँच के ऊपर है, H D F C bank में वीकनेस नहीं है। पंद्रह सौ पाँच के नीचे एक अच्छा खासा फॉल देखने को मिल सकता है, एटलीस्ट फोर्टीन एटी, फोर्टीन सेवेंटी फाइव तक के लेवल्स नीचे की साइड मिलेंगे। एस बी आई, वही मैं आपको कह रहा था, जब तक एस बी आई इस लेवल के अगर नीचे है तो वीकनेस बनी हुई है, फोर हंड्रेड एंड थर्टी के ऊपर जब तक नहीं निकलता है एस बी आई में कोई बाय नहीं है। और इंपॉर्टेंट लेवल अब बन के आ जाता है फोर हंड्रेड नाइनटीन। अगर फोर हंड्रेड नाइनटीन के नीचे एस बी आई जाता है तो इसमें वीकनेस बढ़ जाएगी और इसका जो अगला टारगेट नीचे की साइड का निकल के आएगा वो एटलीस्ट फोर हंड्रेड एंड टेन की तरफ जो है एस बी आई नीचे की साइड जा सकता है, तो इसके ऊपर भी वॉच आउट करके रखिएगा। अब हम BANKNIFTY के OPTION CHAIN डेटा की तरफ चलते हैं। देखिए OPTION CHAIN में एक चीज़ क्लियरली आज दिखाई दे रही थी, अगर nifty जो है थोड़ा ओवरबॉट सिनेरियो में था दो से तीन दिन में, तो आज भी थोड़ा बहुत अगर न्यूट्रल हुआ है उसके बाद भी nifty में जो है वो पुट्स की पोजीशन ज़्यादा थी, ज़्यादा पुट राइटिंग हो रखी थी। बट अगर हम BANKNIFTY की बात करें तो दबा के कॉल राइटिंग थर्टी फाइव एट हंड्रेड से लेकर thirty six thousand two hundred, three hundred, four hundred, five hundred तक हर लेवल पे दबा के कॉल राइटिंग हुई है। अगर आप देखें आज के दिन का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट पैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर, थर्टी टू थाउजेंड कॉल राइटिंग आज करी गई, पैंतीस नौ सौ के ऊपर थर्टी वन थाउजेंड के आसपास करी गई और हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट थर्टी सिक्स थाउजेंड के ऊपर है, जहाँ पे सेवेंटी टू थाउजेंड का टोटल ओपन इंटरेस्ट है। तो ये बहुत बड़े स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेंगे आप लोगों के लिए, तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। सपोर्ट अभी कहाँ पर है? देखिए आज के दिन जो सपोर्ट था थर्टी सिक्स थाउजेंड की पुट्स थी वो दबा के कटी है आज, क्योंकि इतना गैप डाउन हुआ था उसमें लोग फंसे होंगे और जैसे प्राइसिंग फैक्टर है बैंक्स की वीकनेस ये दिखाता है। बट अब हमें कल किस तरीके से ट्रेड लेना है, आज के दिन अगर हम बात करें तो थर्टी फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड के ऊपर स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग हुई है, थर्टी फाइव एट हंड्रेड के ऊपर स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग हुई है और थर्टी सिक्स थाउजेंड पे भी अभी भी थर्टी टू थाउजेंड पुट्स बैठी हैं जिन्होंने राइट करके अभी भी पोजीशन को काटा नहीं है। तो वो अभी भी <laughs> देख रहे हैं भाई कि अमेरिका से कुछ पॉजिटिव क्यूज आ जाएं और उसके बाद उन लोगों को फ़ायदा हो जाए। वर्ल्ड मार्केट की अगर मैं बात करता हूँ, देखिए यूके हल्का हल्का फुल्का पॉजिटिव आ चुका है, बट डैक्स जर्मनी का मार्केट और फ्रांस का मार्केट अभी भी हैवी नेगेटिव में है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन से डाउ जोन्स जो है, डाउ फ्यूचर्स बाउंस लेने की कोशिश कर रहे हैं, नैस्डैक और एस एन पी भी, और एक इंपॉर्टेंट रिटेल सेल्स का डेटा आने वाला है अमेरिका में, वो देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और मार्केट किस तरीके से लेता है। तो इंपॉर्टेंट डे है वो आज डिसाइड करेगा अमेरिका की जो दिशा है, और वही फिर कल हमें ओपनिंग देगा BANKNIFTY और nifty में। तो अब हम BANKNIFTY की बात कर लेते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट क्या है ना BANKNifty में, अगर मैं फाइव मिनट चार्ट लगाता हूँ BANKNifty का, इसने जो अच्छी क्लोजिंग दी है आज, मेरे लिए BANKNifty तब तक बाय नहीं बनता जब तक BANKNifty 36,050 का लेवल जो है वो ब्रेक नहीं कर देता, ठीक है। आप लोग स्कैल्पिंग कर सकते हैं, ठीक है, ऊपर 36,050 तक का एक, एक मूव आ जाए, 36,000 तक का मूव आ जाए, बट जितना बड़ा ओपन इंटरेस्ट 36,000 के ऊपर बना हुआ है, अगर उससे हमें थ्रस्ट जनरेट करना है, एक स्ट्रॉन्ग शॉर्ट कवरिंग जनरेट करनी है और अपसाइड का मोमेंटम हमें देना है 200-300 पॉइंट का, जो एक्सपायरी पे बहुत टाइम से नहीं आया है, एक ट्रेंडिंग एक्सपायरी हमें मिल ही नहीं रही है अगर हम देखें तो, तो वो अगर आपको चाहिए तो 36,050 का लेवल बहुत important make and break level है। इसके ऊपर BANKNifty निकलेगा, इसके ऊपर 5 मिनट की दो कैंडल क्लोज दे दी, 15 मिनट की एक कैंडल क्लोज मिल गई, तब एक अच्छा थ्रस्ट जनरेट होगा और BANKNifty ऊपर की साइड जा सकता है thirty six two hundred two fifty के लेवल तक। तो डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का इसके ऊपर एक मोमेंटम बहुत आसानी से मिल जाएगा अगर इसके ऊपर सस्टेन कर पाता है तो। बट हर बार यही हो रहा है, अगर आप तीन से चार एक्सपायरी देखें BANKNifty इसी रेंज में घूम रहा है, हर एक्सपायरी पे छत्तीस हज़ार के कॉल राइटर्स कॉल बेचते हैं और आराम से, मतलब वो कहते हैं ना, घर जाके सो जाते हैं और उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एक्सपायरी छत्तीस से नीचे ही होती है। और जितने भी ऑप्शन बायर्स हैं वो लोग हर एक्सपायरी पे हीरो जीरो खेलते हैं, हाँ भाई छत्तीस हज़ार पचास के ऊपर BANKNifty निकलेगा तो शॉर्ट कवरिंग आएगी और हमें दो सौ तीन सौ जो है एक अच्छे पॉइंट्स मिल जाएंगे, हमारी जो पचास से सौ रुपये की जो कॉल है वो चार सौ पाँच सौ की हो जाएगी। तो इस उम्मीद में कल भी बहुत सारे लोग इस ट्रेड को लेंगे। अब देखते हैं कल वो कितने सक्सेसफुल होते हैं नहीं होते, बट छत्तीस हज़ार पचास जब तक नहीं निकलता ना भाई, हीरो ज़ीरो की उम्मीद रखना बहुत मतलब बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ी होगी, आपका प्रीमियम ही जाएगा, इसमें कोई दोहराए नहीं है। तो छत्तीस हज़ार पचास ना निकले, प्लीज़ अवॉइड करना BANKNifty को बाइंग साइड में। अब नीचे की साइड का कहाँ पे ट्रेड बनता है, मेरे लिए पैंतीस हज़ार सात सौ, thirty five thousand seven hundred एक इंपॉर्टेंट लेवल है। थर्टी फाइव सेवन हंड्रेड अगर BANKNifty नहीं निकालता है तो इसमें एक शार्प सेलिंग मूव नहीं आएगा। शार्प सेलिंग मूव तभी आएगा जब ये thirty five thousand seven hundred निकालेगा, तो इसमें एक 200 पॉइंट का शार्प सेलिंग मूव आएगा जो कि इसे 35,500 तक नीचे लेके आएगा। तो ये एक मार्क करके रखिए, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है नीचे की साइड का। ये जो ऊपर से नीचे की 300 पॉइंट की रेंज है ये स्कैल्पिंग रेंज है। ऊपर की साइड आप 950 तक अगर मान लीजिए, अगर इसे कल ब्रेकआउट देना होगा तो ये ऊपर जाएगा, बट नहीं देना होगा तो ये लेवल निकालना ही, ये जो आपको आज के दिन ओपनिंग मिली है ये निकालना ही 35,975 का लेवल निकालना ही मुश्किल हो जाएगा। तो ये आपकी कल हायर रेंज हो सकती है अगर मार्केट साइडवेज रहेगा तो, और ये लोअर एंड हो सकती है और इसके बीच में आप पूरे दिन स्कैल्प कर सकते हैं। ये मेरे को अभी तक का सेटअप डेटा देख के लग रहा है। अगर कुछ चेंज होगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। और अगर आपने अपस्टॉक्स पे अभी तक अकाउंट नहीं बनाया है फ्री अकाउंट ओपनिंग के जरिए, तो आप बनवा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।